कल अपना आम बजट पेश करने जा रही है और मौजूदा सरकार का ये आखिरी आम बजट होगा। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण इस आम बजट को पेश करेंगी और इस आम बजट से किसानों को क्या उम्मीदें हैं, नौजवानों को क्या उम्मीदें हैं और मजदूरों को क्या उम्मीदें हैं, आम लोगों को क्या उम्मीदें हैं, यही बात करने के लिए हम पहुंचे हैं सिवाया गांव में। और सिवाया गांव के आप देखिए जो तमाम मुअज्जिज किसान हैं वो यहाँ पर बैठे हुए हैं। चूंकि चीनी मिलें चल रही हैं, गन्ने की पर्चियां आ रही हैं, तो सुबह गन्ने की कटाई और ढुलाई करने के बाद आके यहाँ फुर्सत से बैठे हुए हैं, चूंकि फिर शाम को खेत में जाना। इन किसानों से, इन नौजवानों से भी हम बातचीत करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि जो आम बजट आ रहा है उस आम बजट को लेकर किसान क्या सोचते हैं। ताऊ जी, आपसे जानना चाहूंगा, सबकी नजरें रहती हैं, बजट आता है, तमाम सौगातें मिलती हैं, तमाम रियायतें मिलती हैं, क्या आप उम्मीद लगाए बैठे हैं सरकार से?
भाई हमें उम्मीद तो इन सरकार से कुछ है ही ना। बाकी जो है कुछ जो कुछ रहा है थोड़ी ना, ना तो बिजली पे कुछ समाधान हो रहा, ना हमारे भाव पे कुछ समाधान हो रहा, ना हमें पता हमारे खाद पे कितनी सब्सिडी है, ना हम हमारे को लोन पर संशोधन हो पा रहा है। हमारे जो हम लोन ले लें उसे हमने यो, यो माफ़ कर दिया वो माफ़ कर दिया, होता वहाँ एक पैसा माफ़ नहीं है।
मतलब जो चीज कही जाए वो धरातल में हो।
वो होती नहीं, वो वो होती नहीं, जो चीज़ कही जाए वो होती नहीं। हाँ, क्या क्या फ़ायदा है गवर्नमेंट के बोलने से हैं।
किसानों की सिंचाई की बिजली फ्री करी
जी जी जी, आप बताइए ताऊ जी क्या कहते हैं?
भाई यही बोल रहा बोल रहा, मेरे को बोल
हाँ नहीं, जो आप बोल रहे थे जो सिंचाई के लिए,
भाई यो है कि सिंचाई- किसानों की जो है सिंचाई की बिजली माफ करी जा, यो है और क्या किसानों का काफी फायदा मिलेगा किसानों को।
अच्छा, उससे काफी फायदा मिल जाएगा।
सिंचाई की बिजली जो फ्री हो जा तो उसे काफी फायदा मिलेगा।
अच्छा, अभी थोड़ा बिल ज्यादा आ जाता है,
अभी घना आ रहा बिल।
घना बिल आ रहा, दिक्कत है। आपको क्या लगता है, क्या उम्मीद लगाए बैठे?
भाई उम्मीद तो कुछ नहीं, भाई हम तो कह ही सकें, मानो ये या मत मानो, पर बिजली सस्ती करी जा और जो ये आवारा पशु हैं इन पर नियंत्रण करा जा, और जो गन्ने के रेट हैं वो हमें खोल के बताओ, हमें पता तो चलेगा कि हमें क्या मिलेगा। हमें तो पता ही नहीं क्या दे रहे हैं क्या नहीं दे रहे। हाँ, तो इसका जो है हमें पता चल जाएगा भाई क्या रेट देंगे।
अच्छा, अच्छा, क्या,
भाई यही उम्मीद कर सके जो है।
अच्छा, यही उम्मीद कर सकते हैं। आप युवा हैं, आप क्या चाहते हैं क्या होना चाहिए?
भाई मेन तो यो है किसान को तो गंडे से आमदनी है और उसके रेट बढ़ाते नहीं। चार साल में एक बार पच्चीस रुपये बढ़ाए थे, उसके बाद कुछ नहीं। अब जो पर्ची डल रही उन पर रेट डाल के देते नहीं, आधा सीजन चले जाओ उसके बाद रेट डाल के देवे उनको इतने रेट है। किसानों को नहीं पता चल पाता रेट क्या मिल रहे हैं हमें। अब दिक्कतें पता ही नहीं चलता ना, ये बढ़ा रहे, बढ़ने की किस्सा क्या है।
तो दिक्कतें क्या आती हैं?
जब शुरू में पता चल जाएगा कि रेट ये है, कोई बढ़ने की कोई घोषणा ही नहीं, कुछ नहीं।
अच्छा, बढ़ने की कोई घोषणा नहीं है। कुछ और भी किसान हैं, उनसे भी हम बात करेंगे। आपसे जानना चाहता हूँ भैया, बड़े इत्मीनान से खड़े हैं, क्या उम्मीद लगाए बैठे हैं बजट?
बस अब कह जी हमारे इसे क्या नाम है सीतारमन जी से यही हुआ है, ये जो किसानों के यंत्र है, ट्रैक्टर हुआ है, रोड टिल्लर, इनों पे जो टैक्स लग रहा है इसे थोड़ी राहत दी जा, जिससे ट्रैक्टर खरीदने में या किसानों को अपने यंत्र खरीदने में आसानी हो। दूसरा, इस टाइम किसान बहुत बुरी हालत में है, सब्सिडी थोड़ी बढ़ाई जा, फर्टिलाइज़र बहुत महंगा हो चुका है, मजदूरी महंगी हो चुकी है, डीजल महंगा हो चुका है, जिसके कारण किसानों पे बहुत दाब पड़ रही है। तो अगर आपका सीतारमन जी मंत्री जी जो थोड़ा सा राहत दे किसानों को तो बड़ा अच्छा होगा, क्योंकि ये सरकार का लास्ट बजट है। सब किसानों की नज़र इस टाइम सरकार की माई है कि कुछ राहत मिलेगी। तो आपके उम्मीद है कुछ लग आपके उम्मीद है कि शायद किसानों के प्रति सरकार सोचेगी, क्योंकि तीन धरने के बाद में कुछ उम्मीद है।
तो वैसे लग रहा है कुछ राहत मिल सकती है? क्या उम्मीद लगाए बैठे हैं वैसे आप? अच्छा, कुछ उम्मीद है कि आ, किसानों के लिए सरकार सोचेगी। आ, आ, आपसे भी ये चीज़ थोड़ा समझना चाहूँगा, क्या उम्मीद लगाए बैठे हैं आप बजट से?
जैसा किसान है ना, पेट्रोल डीजल काफ़ी महंगा है तो उससे काफ़ी खर्चा आ रहा, उस पर सब्सिडी दी जा तो जिससे उसकी वो डाउन आवे कुछ। दूसरी चीज़ ये बिजली है, सिंचाई की बिजली वो फ्री कर दी जा। दूसरा एक जो किसान क्रेडिट कार्ड बनता है, एक साल में उसका जो पूरा पैसा एक साथ जमा करके जमा करना पड़ता है और अगले दिन चाहे फिर ले लो, उसका ब्याज ही क्यों ना जमा करवाया जा।
अच्छा,
मान लो मैंने दो लाख रुपया लिया, उसका सवा दो लाख रुपए बना, तो मेरे से सवा दो लाख जमा करवाएंगे और मेरे पास जमा करने के लिए है नहीं। अगर मेरे पास होता तो मैं लोन क्यों लेता? मेरे से पच्चीस हजार जो ब्याज बना वो जमा करवाओ ना, अग-, अगली दफा उसे उसको ही चालू कर दो फिर।
अच्छा, नहीं बात आपकी कायदे की है कि वहाँ किसान पे इतना पैसा नहीं होता।
मान लो मन, मान लो मैं दो लाख का इंतजाम करूँ तो मैं किसी जो सूद खोर है उनसे पैसा लूँगा ना, और वो मेरे साथ दो का या तीन का इंटरेस्ट लेगा, तो मुझे उससे जो मुझे सब्सिडी मिलेगी मुझे तो कोई लाभ नहीं हुआ ना। जब मैंने उसको वो पैसा दे दिया तो मैं तो बराबर रह गया, उससे ब्याज जमा कराओ ना ओनली फॉर, और अगले
अच्छा, इस चक्कर में चंगुल में फंस जाता है सूदखोरों के।
मेरा मिजान तो है नहीं और वो मुझे जमा करना, उससे ब्याज जमा करवाना, मतलब पच्चीस हजार रुपया बना तो पच्चीस ब्याज जमा करा लो और उसका अग-, अगले फिर रिन्यू कर दो। जबकि वे पूरा जमा करवाते हैं, अगर उसका तीन बना तो तीन लाओ, तीन का इंतजाम का अगर उस पर होता तो वो लोन नहीं क्यों लेता। ये सुविधा है ना, तो उसको वो फायदा होगा ना।
और क्या होना चाहिए?
और ये डी, ये डीजल पे सब्सिडी करो, किसान की जुताई कम आवे। और ये छुट्टा पशु है, मान लो इसमें तीस रुपये कितना दे रहे, तो उससे अगर उनका काम नहीं चल रहा तो इस पैसे को बढ़ाओ ना, इसमें बजट बढ़ाओ छुट्टा पशु के लिए, जिससे गौशाला वाले रखें, इनकी व्यवस्था करो। भाई पैसा कम है तो उसको बजट में बढ़ाओ, तभी तो इनकी व्यवस्था होगी, तभी ये फसल रुकेगी। ये पूरी फसल खा के ना वे, वे कह रहे हमारे पे पैसा नहीं, तीस रुपये में हम एक, एक पशु को कैसे रखेंगे, तो इसका बजट बढ़ा दो।
अच्छा, इसका बजट बढ़ा दो, चूंकि आवारा पशुओं से आवारा पशुओं से किसान परेशान है और इसीलिए वो थोड़ा चाहता है कि चीज़ें बढ़े। आ, क्या उम्मीद लगाए बैठे हैं? लग रहा है इस बार कुछ किसानों के लिए पिटारा खुलेगा उम्मीदों का, नई संभावनाओं का?
देखिए, किसानों को सरकार से उम्मीद तो हो ही है, भले ही वो किसान फेवर की सरकार हो या ना हो। विगत वर्षों में आपने देखा होगा उत्पादन लागत बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, तो उत्पादन लागत बढ़ने के कारण जो है किसान की इनकम लगातार नीचे होती जा रही है। गरीब के एक मजदूर की आमदन ज़्यादा है, सरकार के आंकड़े बताते हैं कि किसान की आय जो है सत्ताईस रुपये रोज है। अब बताओ आप सत्ताईस रुपये रोज में कोई गुजारा कर सके? तो हमारी तो सरकार से पाँच छः मांगे हैं। एक तो भाई दुग्ध उद्योग के लिए जो है पशु आहार की आवश्यकता है तो पशु आहार पर जीएसटी घटा दी जाए बिल्कुल। बारह परसेंट जीएसटी लग रही, जबकि पशु आहार पे एक परसेंट भी जीएसटी नहीं होनी चाहिए। पशु आहार बहुत महंगा है, बड़ी स्थिति खराब है, आप देख लो कैसे पशु हो रहे हैं, इन्हें खिलावें क्या अपने आप खाएं, कोई स्थिति खराब है। दूसरी, सब्सिडाइज बिजली दी जाए किसानों को। भाई आप उसे मुफ्त नहीं, हम मुफ्त नहीं कर सकते, खैर मुफ्त तो कुछ चीज़ होनी भी नहीं चाहिए, उसके दुष्प्रभाव देश की अर्थव्यवस्था पड़े, लेकिन किसानों को आप सब्सिडी दो सिंचाई की बिजली पे, और सब्सिडाइज डीजल दो किसानों को, उनके कार्ड बनाओ। जैसे कि 91 में भी एक बार कार्ड बने थे, जब 91 में गवर्नमेंट थी तो किसानों के लिए डीजल पे कार्ड बनाए गए थे, उन्हें सब्सिडाइज डीजल मिलता था। तो इस बार फिर से सब्सिडाइज डीजल दिया जाए किसानों को, हमारी तो यही उम्मीद है। और आपको याद होगा कि कोरोना काल में कृषि एक क्षेत्र था जिसने देश की अर्थव्यवस्था को संभाल के रखा, लेकिन किसान तो कहीं अमीर हुआ नहीं। बड़े बड़े उद्योगपति आज भी बड़े हो गए, उनके करोड़ों के लोन जो हैं माफ़ कर दिए जाएँ या सी ऑफ कर दिए जाएँ। किसान के कर्ज की थोड़े ही कर्ज पे भी बैंक उसके घर आके खड़ा हो जाए, उसकी बेइज्जती करना बैंक वाले। तो ये चाहते हैं थोड़ी उसे राहत मिले। भाई कोरोना काल तो उसके लिए भी था ना, उत्पादन तो उसका भी गिरा, आय तो उसकी भी घटी। तो हम चाहते हैं कि बैंक जो है थोड़ा सा अपना रवैया बदलें और टैक्स के स्तर पर जो किसान आ रहे हैं उन्हें भी कुछ चाहत छूट प्रदान की जाए।
ठीक है, बहुत अच्छी बात इन्होंने कही है। कुछ युवाओं से भी क्या चाहते हैं आप सरकार से?
बेरोजगारी के लिए चाहते हैं हम तो कि बेरोजगारी बढ़ घटाई जाए, कुछ मतलब सेल वो नौकरी दी जाए, बस ये वो गुंजाइश और कुछ नहीं।
अच्छा, युवाओं का मुद्दा, आप क्या चाहते हैं, क्या कर रहे हैं आप?
मैंने एमबीए किया हुआ, मैं कंपटीशन लेवल की तैयारी करता हूँ।
अच्छा,
एक तो पहले तो वैकेंसी नहीं आती, वैकेंसी आती है तो पेपर लीक, पिछले पाँच साल में पंद्रह एग्ज़ाम के पेपर लीक हो गए, यूपी यूपी के बता रहा हूँ मैं आपसे। और उसके बाद में अगर पेपर हो भी गया किसी तरह तो फिर रिजल्ट नहीं आता। 2016 के रिजल्ट अब आ रहे हैं, बताओ छः साल बाद, तो क्या करें हम बताओ। ये जो यूपी ट्रिपल एस सी आयोग है, अब बताओ एक एग्ज़ाम हुआ था अभी लेखपाल का, जुलाई में हुआ था, अब तक उसका कोई रिजल्ट नहीं आया और ना आने की उम्मीद है।
तो चाहते हैं उस सख्ती और इस तरह की।
हाँ, और आ, आपको ही पता होगा कि उसकी लगभग आठ हज़ार वैकेंसी थी और उसमें पंद्रह हज़ार तो संदिग्ध थे। तो बताओ अब युवा क्या करे।
युवा क्या करे? देखिए, तमाम किसान और नौजवानों की बातें हैं और सिर्फ यही कहना है कि सरकार से उम्मीद बहुत लगाए बैठे हैं। जो आवारा पशु हैं उनकी परेशानियों का समाधान हो, जो आवारा पशुओं के लिए तीस रुपये डाइट के हिसाब से दिए जाते हैं वो बढ़ाए जाएं, कृषि यंत्रों पर सब्सिडी मिलनी चाहिए। और सबसे बड़ा मुद्दा जो इन किसानों के सामने नजर आया वो आया है बिजली का, कि जो बिजली के बढ़े हुए दाम हैं वो थोड़े कम होने चाहिए। किसान इस बात को ज़रूर कहते नज़र यहाँ पर आए हैं कि जो आ, फ्री बिजली नहीं चाहिए, लेकिन हाँ बिजली पर सब्सिडी होनी चाहिए, खाद पर जो सब्सिडी है वो और बढ़ाई जानी चाहिए। अब किसानों की तमाम मांगे हैं और वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण से यही उम्मीद लगाए बैठे हैं कि इस बार जब आम बजट का पिटारा खुलेगा तो उस आम बजट के पिटारे में किसानों के लिए तमाम बड़ी सौगातें हो सकती हैं, तमाम बड़ी रियायतें हो सकती हैं। चूंकि आखिरी बजट है और इस आखिरी बजट में किसान, नौजवान, आम लोग सभी सरकार से बड़ी उम्मीद लगाए बैठे हैं। वीडियो जर्नलिस्ट सत्येंद्र सिंह के साथ सनुज शर्मा, ABP Ganga, मेरठ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।